दोस्तों बुल मस्टिफ की में अलड़ी काफी सारी वीडियोस डाल चुका हूँ लेकिन अगर आप लोग आज के डोग की क्वालिटी देखोगे तो सीरियसली आप लोग को लगेगा कि हाँ भाई डोग में दम है क्योंकि भाई ये बुल मस्टिफ नोर्मल क्वालिटी का नहीं है और ये चीज आप लोग को तब पता लगेगी जब आप लोग इनकी पेरेंट्स की क्वालिटी देखोगे और आप फैंट्स आज मैं अपने सेकंड चैनल एना दर जेस्टी लाइफ पे एना कि एक चोटी सी वीडियो पोस्ट करने वाला हूँ तो प्लीज एक बार उस वीडियो को भी चरूर चेक आउट करें चैनल का लिंक अप लोग को उपर आई के बिटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सो गईस बुल मश्टिफ ये बिल्कुल अपने नाम की तरह है जिनके नाम से ही पता लग चाता है ये एक बहुती भारी भर कम डोग बीड है बुल मश्टिफ बहुती स्ट्रोंग, मस्कुलर और बलकी डोग बीड है जो काफी पाउरफुल होते हैं, जो किसी को एक पर पकड़ ले तो उनका छूट पाना काफी मुश्किल होता है बुल मश्टिफ एक काफी लाज साइस की डोग बीड है लेकिन इसके बावजूद भी आप लोग इने मीडियम साइस के गरों में आसानी से रख सकते हैं बाकी गाइस फीमेल की क्वालिटी अल्टीमेट है और ओनर ने इसकी सभी वेचिनेशन भी कम्प्लीट करा रखी है एंड साथ में आप लोग को काड भी मिल जाएगा तो गई सीरियसली अगर आप लोग एक बुल मश्टिफ को परचेस करना चाहते थे तो इससे अच्छा मोका आप लोग को जल्दी से नहीं मिलने वाला क्योंकि आजकल ओवर ब्रीडिंग की वज़े से डॉक्स की क्वालिटी वैसी नहीं हो पाती चैसी इस फीमेल की है और फैंस आप लोग यकीन नहीं करोगे कि ये फीमेल जल्स 6 मंत की है और इसी एज में आप लोग इसकी ग्रोथ देख सकते है और फैंस 18 मंस तक जाते जाते तो ये फीमेल बहुत ही हैफी हो जाएगी अगर आप लोग इसे एक प्रोपर डाइट देते हैं तो क्योंकि ग्रोविंग पिरेड में हर एक डॉक्स की डाइट काफी ज़्यादा होती है तो ये चीज आप लोग को मेंटेन रखनी होगी बाकी ओनर ने इस फीमेल को बेसिक ट्रेनिंग्स दे रखें तो प्लीज आप लोग भी इस चीज को कंटिन्यू रखें तो आईए गाईस अप मिलवाता हुम आप लोग को इस फीमेल के मदर फादर से इस female की quality कैसी होने वाली है बुल मश्टिफ बहुती अच्छे protective dogs होते हैं जो अपनी family को काफ़ी अच्छे से guard करते हैं वैसे गाइस बुल मश्टिफ दूसरी dogs की तरह चोटी चोटी बातों पर bark नहीं करते ये काफ़ी rarely bark करते हैं तो चले दोस्तों इसकी बाकी की information के बारे में बात करने से पहले ये है हमारी पिछली वीडियो के top 3 comments जिसमें से फर्स्ट है पर्चवाल गाने पैट्स लवर सेकेंड है मिस अंकीता और थर्ड है प्रशान चोधरी तो फ्रेंट्स एस्तों में आप लोग को इस female की already बताई चुका हूँ ये female 6 months की हो चुकी है और इसकी जो location है वो है करनाल हर्याना से ओनरे आप लोग को करनाल के अंदर delivery provide करा देंगे अगर आप लोग आसपास से बिलोग नहीं करते तो आप लोगो खुदी direct visit करके इस female को purchase करना होगा और फ्रेंट्स अगर बात करे इसके price के बारे में तो female ultimate quality की है और ओनरे जो इसके price की demand की है वो किये 25,000 रुपीस यानी 25,000 रुपे बट टोंट फरी ये price negotiable है I'm sure purchase करते टाइम आप लोग इसमें discount मिल जाएगा बाकी गाईस quality के सब से price आप लोग को कैसा लगा प्रीस comment section में लिखके मुझे जरूर बताएं तो यही तक दिया मारी आज के चोटी सी वीडियो मिलता हूँ आप लोग से एक और new and interesting वीडियो में सो तब तक के लिए बाबाई